लोकसभा चुनाव दो हज़ार उन्नीस के सातवें चरण का मतदान उन्नीस मई को होना है, जिसमें Khargone Barwani लोकसभा सीट के भाजपा प्रत्याशी गजेंद्र पटेल के पक्ष में पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने Barwani जिले के सिलावद पहुंचकर बारिश के बीच छाते में खड़े होकर जनता को संबोधित किया।
कांग्रेस और कमलनाथ पर निशाना साधते हुए कहा कि कमलनाथ में दम है तो जनता के बीच में आकर बोले, कर्ज माफ हुआ है फिर जनता बताएगी। कांग्रेस कर्ज माफ नहीं करेगी तो मामा सड़कों पर लड़कर कर्ज माफ करवाएगा। कांग्रेस सरकार ने रोजगार के नाम पर बेरोजगारों को बैंड बाजे की नौकरी की बात करती है, तो अब आने वाली उन्नीस तारीख को कांग्रेस का बैंड बजा देना। कमलनाथ ने मोबाइल के लाइट में वोट डाला है, कांग्रेस की सरकार रही तो लालटेन और चिमनी ले आना, अंधेरा छाने वाला है। भाजपा सरकार ने जो योजनाएं गरीबों के लिए चलाई थी उनको भी कांग्रेस ने बंद कर दिया। कांग्रेस ने तो गरीब के कफन के पाँच हजार भी छीन लिए। अभी तो सिर्फ एक ही काम चल रहा है, अफसरों और ठेकेदारों से पैसे लूट रहे हैं। देश सिर्फ मोदी जी चला सकते हैं, देवगौड़ा, चंद्रा बाबू, अखिलेश, मायावती और राहुल बाबा नहीं। Barwani से अतुल कुमावत की रिपोर्ट।
और ये वचन भी देता हूं कि जब तक शरीर में जान रहेगी, खून की एक बूंद रहेगी, मैं आपकी सेवा करता रहूंगा, आपके लिए लड़ता रहूंगा। और ये मत सोचना कि मामा सी एम नहीं है तो कमजोर है। दुबला पतला जरूर हूं, लेकिन दम बहुत है लड़ने की। टाइगर अभी जिंदा है। सच में आपको बहुत बहुत धन्यवाद। लेकिन ये बताओ, कितने झूठे वादे किए थे कांग्रेस ने। कांग्रेस ने ये कहा था कि सरकार अगर बनी तो दो लाख रुपए तक का किसानों का कर्जा माफ कर देंगे दस दिन के अंदर। अब चार महीना से ज्यादा हो गए। ईमानदारी से जरा दिल पे हाथ रख के मुझे बताना, आदिवासी भाइयों, किसान भाइयों, दो लाख के कर्जे माफ हुए क्या? नहीं। बोल के बताओ, सिखाना चाहिए कि नहीं? और दूसरे भारत को बचाने के लिए नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री बनाना चाहिए। और इसलिए मैं आप सबसे ये निवेदन करने आया हूं, आपने तो पहले भी प्यार और आशीर्वाद दिया है, इस बार भी मत चूकिए, क्योंकि मोदी के अलावा देश कोई नहीं चला सकता। ये मायावती, अखिलेश यादव, देवेगौड़ा, राहुल बाबा, चंद्रा बाबू, ये देश चला सकते हैं क्या? और इसलिए कमल के फूल की बटन दबाइए, गजेंद्र सिंह सोलंकी को अपना सांसद बनाइए, नरेंद्र मोदी को भारत का प्रधानमंत्री बनाइए और कांग्रेस की सरकार को सबक सिखाइए, मामा का भी मान बढ़ाइए।